नमस्कार, Jansatta में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आरुषि श्रीवास्तव। Samajwadi Party ने शिवपाल सिंह यादव और ओम प्रकाश राजभर को बड़ा झटका देते हुए खुली नसीहत दी है और इन दोनों नेताओं को पत्र जारी कर दिया है। इस पत्र में शिवपाल सिंह यादव को मेंशन करते हुए लिखा गया है कि अगर आपको लगता है कि आपको कहीं और ज्यादा सम्मान मिल रहा है तो आप वहां जाने के लिए स्वतंत्र हैं। इस तरह का पत्र ओम प्रकाश राजभर को भी मेंशन करते हुए लिखा गया है। उसमें लिखा गया है कि अगर आपको लगता है कि बीजेपी को मजबूत करने के लिए आपको काम करना चाहिए, अगर आपको लगता है कि आपको कहीं और ज्यादा सम्मान मिलेगा तो आपको वहां चले जाना चाहिए। हालांकि Samajwadi Party के ऑफिशियल अकाउंट से ये लेटर जारी होने के बाद ना ही ओम प्रकाश राजभर शांत बैठे हैं और ना ही चाचा शिवपाल शांत बैठे हैं। दोनों ने इस मुद्दे पर अपना बयान जारी किया है। आइए आपको बताते हैं कि दोनों ने क्या कहा। आपको बता दें, इससे पहले राष्ट्रपति चुनाव में यशवंत सिन्हा के समर्थन को लेकर शिवपाल सिंह यादव ने विरोध जताया था। इस मामले में उन्होंने अपने भतीजे और सपा अध्यक्ष akhilesh yadav को एक पत्र लिखा था और यूपी के पूर्व सीएम मुलायम सिंह यादव के सम्मान को याद रखने के लिए कहा था। शिवपाल सिंह यादव ने पत्र में लिखा था कि यह नीति की अजीब विडंबना है कि Samajwadi Party ने राष्ट्रपति चुनाव में उस व्यक्ति का समर्थन किया है जिसने नतीजों को उनके रक्षा मंत्री रहते समय पाकिस्तानी गुप्तचर संस्थान आईएसआई का एजेंट बताया था। इसी के साथ जब Samajwadi Party ने राजभर के साथ ही शिवपाल के लिए पत्र जारी कर उनसे कहा कि अगर आपको लगता है कि आपका सम्मान कहीं और है तो आप स्वतंत्र हैं। इस पूरे मुद्दे पर राजभर और शिवपाल चाचा ने अपना बयान भी जारी किया है। चाचा शिवपाल ने कहा है कि मैं पहले से ही स्वतंत्र था, लेकिन मुझे यह जानकर खुशी है कि आपने पत्र जारी कर इस बात का ऐलान कर दिया कि मैं अब स्वतंत्र हूं। इसी के साथ अगर राजभर की बात करें तो op rajbhar ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इस बात के संकेत दिए कि कहीं ना कहीं बीजेपी के साथ गठबंधन बनाने को तैयार हैं। हालांकि अब देखना मजेदार होगा कि इस पूरे मुद्दे के बाद चाचा शिवपाल और op rajbhar के क्या कदम होते हैं। क्या वो बीजेपी के साथ जाके गठबंधन बनाने को तैयार है? इसके पल टू पल की अपडेट्स हम आपको देते रहेंगे। Jansatta डॉट कॉम पर आपको बने रहना है हमारे साथ।